सर नियोजित शिक्षकों को लेकर के बवाल चल रहा है क्षमता परीक्षा को लेकर।
कहाँ बवाल चल? आप लोग खाली उसको शांत कराइए, बवाल कहीं नहीं रहेगा। आप लोग सरकार का सहयोग करिए। नियोजित शिक्षकों की मांग पर तो नियोजित शिक्षकों को सरकारी सेवा में परिणत होने का सरकार ने सुलभ अवसर प्रदान कर दिया है। और शुरू में ऑनलाइन परीक्षा की बात थी, फिर हम ही से लोग मिले थे जब हम इस बीच में मंत्री बने तो उन्होंने कहा कि सर हम लोग तो बहुत पुराने लोग हैं, इसमें से बहुत लोग कंप्यूटर से परिचित उस किस्म से नहीं हैं। तो हमने फिर मुख्यमंत्री जी से बात की और पाठक जी से भी बात की, सबों ने सबों ने कहा ठीक है सर आप समझते हैं। और हमने तीन बार ऑनलाइन और दो बार ऑफलाइन, और उन पांचों में से तो नियोजित शिक्षकों को एक ही कोई परीक्षा पास करनी है, तो दो बार कंप्यूटर से अलग भी हो रहा है, तीन बार ऑनलाइन भी हो रहा है। इसलिए कहीं कोई नियोजित शिक्षकों को कोई परेशानी नहीं है। और नियोजित शिक्षकों के जो परेशानी थी उनको दूर करने के लिए तो सरकार।
इस वक्त हमारे साथ टीईटी एसटीईटी उत्तीर्ण शिक्षक संघ के प्रदेश उपाध्यक्ष जयप्रकाश जी हैं। इनसे आज हम लोग जानेंगे कि जहानाबाद में शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने नियोजित शिक्षकों को लेकर जो बातें कही है उससे क्या संकेत मिलता है, क्या स्पष्ट होता है, उसके बाद इन्हें निराशा हाथ लगती है या खुशी हाथ लगती है। आपने बयान सुना होगा शिक्षा मंत्री जी का, पत्रकारों ने नियोजित शिक्षकों को लेकर पूछा था कि नियोजित शिक्षक बहुत दिनों से आंदोलन कर रहे हैं, अपनी मांग मांग रहे हैं, लेकिन कहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही है। इसी पर उन्होंने रिएक्शन दिया है। जयप्रकाश जी।
हम्म जी हमने उनका बयान सुना और उन सारी बातों को गंभीरता से भी हम लोगों ने एक एक बिंदु को सुना। अब शिक्षा मंत्री के पास कहने के लिए क्या रह चुका है? शिक्षा मंत्री के पास अभी ऐसा कोई बयान ही नहीं है कि दे सकते हैं। शिक्षा मंत्री जानते हैं कि यदि मैं कुछ बोलूंगा तो हमारे अपर मुख्य सचिव जो हैं उस बात को फॉलो नहीं करेंगे। जब सदन में मुख्यमंत्री जी के द्वारा बोला गया बात कि विद्यालय दस से चार चलेगा, आज तक उसका पत्र निर्गत नहीं हुआ, तो आपको क्या लगता है कि शिक्षा मंत्री जी कोई बात बोल देंगे और अपर मुख्य सचिव मान जाएंगे? यहाँ बिहार में अराजक माहौल हो गया है। लोकतंत्र में मुख्यमंत्री सर्वे सर्वा होते हैं, जनता द्वारा चुनी गई चुने गए नेता सर्वा सर्वे होते हैं, लेकिन यहाँ तो पदाधिकारी ही सर्वा सर्वे हैं, पदाधिकारी किसी का बात ही नहीं मान रहे हैं। तो शिक्षा मंत्री अपनी लाज बचाने के लिए कहते हुए नजर आ रहे हैं कि ठीक है, यहाँ शिक्षकों की कोई समस्या नहीं है, कहकर वहां से कन्नी काट रहे हैं। और उस वीडियो क्लिप को ध्यान से सुना जाए तो उसमें शिक्षा मंत्री जी बोल रहे हैं कि शिक्षकों को परीक्षा देने के मैटर पर मैंने मुख्यमंत्री जी से बात की, फिर मैंने अपर मुख्य सचिव से बात की, kkpathak जी से बात की। अब बताइए कितना हास्यास्पद है कि एक शिक्षा मंत्री जो मुख्यमंत्री से बात करने के बाद अपर मुख्य सचिव से बात करने की बात कह रहा है, उन्हें तो आदेश देना होगा कि आप ऐसा कीजिए। और वो भी पाठक जी जब पहले बोल चुके हैं कि हम 5 बार परीक्षा लेने जा रहे हैं, उसी बात को, अ, बि-, बिहार सरकार के मंत्री दोहरा रहे हैं, उससे इतर कुछ भी नहीं कर रहे हैं। यानी तो यहाँ ये हो गया कि जो पदाधिकारी है वही सब हैं और जो सरकार है वो उन, उसके बाद है। बिहार में अब ये स्थिति बन चुकी है।
नहीं नहीं प्रकाश जी, उनकी शिक्षा मंत्री की बात, आप लोग की मांग कई सारी है, ठीक है, आप लोग लगातार आंदोलन कर रहे हैं, बावजूद उसके सरकार हो या शिक्षा विभाग हो या शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kkpathak जी हो, जो वो चाह रहे हैं वो चीजें हो भी रही है। शिक्षक संगठनों की तरफ से लगातार ये कहा जाता है, बहिष्कार किया जाता है परीक्षा का, लेकिन फिर भी लोग परीक्षा देते हैं। तो अब इस सवाल का जब जवाब उन्होंने शिक्षा मंत्री ने दिया है, तो अब कुछ उम्मीद की किरण आप लोग को लगती है, क्योंकि जिससे आप लोग उम्मीद लगाए बैठे हैं उन्हीं का ये बयान है।
देखिए, सरकार से, अ, हमें अब उम्मीद नहीं लग रही है, क्योंकि सरकार पूर्ण रूप से निरंकुश हो चुकी है और दूसरी सरकार इनके के पदाधिकारी जो हैं इनकी बात नहीं मान रहे हैं, इसलिए अब हम लोग न्यायालय के शरण में हैं। सरकार से कब कहा जाता है? जब सरकार लोकतंत्र के, लोकतंत्र की पक्षधर होती, लोकतंत्र में होने वाले जन, जनतांत्रिक आंदोलनों का समर्थन करती, बुलाकर बात करती, वार्ता करती, एक रास्ता खोल कर रखती, लेकिन सरकार तो एकदम निरंकुश हो गई है। सरकार से भी ज्यादा निरंकुश उनके पदाधिकारी हो गए, उनकी, उन्हीं की बात नहीं मान रहे हैं, तो फिर हम कैसे आशा कर सकते हैं कि सरकार हमारे लिए कुछ करेगी। अब हम लोग न्यायालय के शरण में है, न्यायालय में डेट है, 13 को भी डेट है, केस का 15 को भी डेट है। अब न्यायालय निर्णय करेगा कि बिहार के शिक्षकों के साथ न्याय होगा या बिहार के शिक्षकों के साथ अन्याय होगा। अब हम लोगों को केवल और केवल न्यायालय पर विश्वास है। आंदोलन की जहां तक बात रही तो लोकतंत्र में आंदोलन चलता रहता है, हमारा आंदोलन चलता रहेगा और यह आंदोलन एक भीषण रूप में 24 में भी परिवर्तित होगा। आप देखते रहिएगा, 24 में शिक्षक अपने साथ हुए अन्याय का बदला जरूर लेंगे।
लोकसभा चुनाव की बात आप लोग कर रहे हैं?
देखिए, हम लोकसभा विधानसभा की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो व्यक्ति पीड़ित होता है, जो व्यक्ति शोषित होता है, वो बोल नहीं सकता है, लेकिन वक्त आने पर अपनी, अपनी ताकत जरूर दिखाता है। तो वो ताकत दिखाने का समय 24 में भी आ रहा है, 25 में भी आ रहा है। जो लोग हमारे साथ छल किए हैं उन लोगों को हम लोग सीधा-सीधा इशारा कर दिए हैं कि आपने हमारे साथ छल किया, समाज में ये प्रेषित किया कि कोई, अ, दिक्कत नहीं है, तो यदि हम आपसे पीड़ित हैं, आपसे शोषित हैं, तो हम आपको भी उस लायक बना देंगे कि आप समाज में पुनः आकर बोलने लायक नहीं रहिएगा।
नहीं तो किसके अगेंस्ट में आप लोग जाइएगा? बिहार की सरकार के अगेंस्ट में कि केंद्र की सरकार के अगेंस्ट में?
हमारी लड़ाई बिहार में जो वर्तमान सरकार है उसके खिलाफ है। वर्तमान सरकार में जो जो लोग हैं सबके खिलाफ है और हम लोग सबका खिलाफत करेंगे।
चलिए ठीक है, उम्मीद करते हैं आप लोग लगातार लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन जो बातें सरकार के स्तर से आ रही है या शिक्षा मंत्री ने जो बातें कही है, वो बिल्कुल आप लोगों को निराश करने वाला है। हालाँकि हम उम्मीद करते हैं कि हाँ।
देखिए सर, एक बात फिर सर मैं कह दे रहा हूँ कि बिहार सरकार में शिक्षा मंत्री अभी उस स्थिति में नहीं है कि वो कोई भी बात बोल दे, क्योंकि वो जानते हैं कि यदि मैं कोई भी बात बोलूंगा तो हमारे पदाधिकारी नहीं मानेंगे, उसके बाद समाज में मेरी ही बेइज्जती होगी, क्योंकि मुख्यमंत्री की बात अभी तक उनके पदाधिकारी नहीं माने हैं।
जी।
इसलिए हम लोग ये मानकर चल रहे हैं कि बिहार में अभी जो भी मंत्री हैं, शिक्षा मंत्री बेचारे की भूमिका में है, इनसे हम लोग कोई आशा कर ही नहीं सकते हैं।
मतलब आपको लगता है कि शिक्षा मंत्री से बड़े जो अधिकारी हैं, उन्हीं की चलती है?
हमको नहीं लगता है। ये देखने लायक बात है कि सदन में मुख्यमंत्री जी के बोलने के बावजूद आज तक पत्र नहीं निर्गत हुआ। राज्यपाल द्वारा मना करने के बावजूद लोगों की वेतन बंद हो गई। फिर भी अगर ये कोई कहे कि लगता है, ये क्या कहना, ये तो साक्षात दिख रहा है।
नहीं, लेकिन ये भी तो फैक्ट है ना कि ब- केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जा रहे हैं, सरकार ने एनओसी दे दिया, पहले एनओसी नहीं दे रही थी सरकार। तो
अच्छा, केंद्र सरकार ने एनओसी दिया है क्या? भारत सरकार ने उन्हें बुला लिया है? ऐसा कहीं पत्र आया?
नहीं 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 ए- नहीं एनओसी एनओसी बिहार सरकार से अ, मांगा जाता है कि आप एनओसी मिलेगा तभी वो केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जाएंगे। तो पहले बिहार सरकार नहीं दे रही थी, लेकिन आप लोग ने जो आंदोलन किया या जो विरोध किया उसके बाद सरकार ने या सदन में जो सदन में जो कुछ भी हुआ।
म... नहीं नहीं, हम लोग आंदोलन, हम लोग के आंदोलन और विरोध का ये प्रतिफल नहीं है, ये प्रतिफल है मुख्यमंत्री जी की जो बेइज्जती हुई है और जो आज तक बेइज्जती हो रही है उसको वो छिपाने के लिए ऐसा किए हैं।
हम्म।
लेकिन इससे छिपेगा थोड़े ना। मुख्यमंत्री जी सदन में बोल रहे हैं और अभी तक उस बात को नहीं माना गया, तो समाज में वोट मांगने जाइएगा तो क्या कहिएगा कि हम मुख्यमंत्री हैं, हमारे पदाधिकारी हमसे बड़िए होते हैं। ये चर्चा का विषय ही नहीं है कि वो कहाँ जा रहे हैं। ये तय है कि बिहार में मुख्यमंत्री जी का वर्तमान में शिक्षा विभाग में नहीं चल रहा है।
चलिए ठीक है, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद जयप्रकाश जी।
धन्यवाद।